नाभि में रोजाना तेल लगाने से फटे हुए होठ नरम और गुलाबी हो जाते हैं। दूसरा, नाभि में तेल लगाने से पुरुषों के शरीर में शुक्राणुओं की वृद्धि और सुरक्षा होती है। तीसरा, नाभि पर सरसों का तेल लगाने से पिंपल्स और दाग धब्बे ठीक होते हैं। चौथा, आंखों की जलन, खुजली और सूखापन भी ठीक हो जाता है। पांचवा, नाभि में तेल लगाने से शरीर के किसी भी भाग में सूजन की समस्या खत्म हो जाती है। छठा, सरसों का तेल नाभि पर लगाने से घुटने का दर्द में राहत मिलती है। सातवां, नाभि पर सरसों का तेल लगाने से हमारे चेहरे की रंगत बढ़ जाती है। इसीलिए आपको रोजाना नाभि पर सरसों का तेल लगाना चाहिए। आठवां, नाभि पर सरसों का तेल लगाने से हमारा पाचन तंत्र भी मजबूत होता है। नौवां, बादाम का तेल लगाने से त्वचा की रंगत निखर जाती है। दसवां, नाभि में सरसों का तेल लगाने से पेट का दर्द भी कम होता है। ग्यारहवां, नाभि में सरसों का तेल लगाने से अपच, फूड दस्त, मतली जैसी बीमारियों से भी राहत मिलती है। बारहवां, अगर आप मुहासों की समस्या से परेशान हैं तो आपको नीम के तेल को नाभि में लगाना चाहिए, इससे आपके किल मुहासे दूर होने लगेंगे। तेरहवां, अगर आपके चेहरे पर कई तरह के दाग धब्बे की समस्या है तो नीम का तेल नाभि में डालने से यह दाग दूर होंगे। चौदह, नाभि प्रजनन तंत्र से जुड़ी हुई होती है, इसीलिए नाभि में तेल लगाने से प्रजनन क्षमता विकसित होती है। पंद्रह, नारियल के तेल को नाभि में लगाने से महिलाओं के हार्मोन संतुलित होते हैं और गर्भधारण की संभावना बढ़ती है। सोलह, नाभि में तेल लगाने से महीनों और सालों से जमी गंदगी भी साफ हो जाती है। सत्रह, माहवारी से संबंधित समस्याओं से आजकल हर कोई महिला ग्रस्त मिलती है। अगर पीरियड्स के दौरान ज़्यादा दर्द हो तो रुई के फाहे में थोड़ी सी ब्राडी लगाकर नाभि में लगाने से यह दर्द तुरंत दूर हो जाते हैं। अठारह, नाभि में तेल लगाने से दिमाग शांत करने में भी माना जाता है।